Hello friends, welcome to the Sneha E Medical Classes. Today we will discuss regarding temper tantrums. Temper tantrums क्या है, जैसे कि अगर छोटा बच्चा है, जैसे वन टू फोर ईयर का बच्चा है, तो उसमें नॉर्मल जैसे उसका डेवलपमेंट होता है तो उसमें नॉर्मल देखने के लिए मिलता है कि हर बच्चा जो है वो छोटी छोटी बात पे चिड़चिड़ाता है, ठीक है, टैंट्रम टेंट्रम शो करता है कि उसे कुछ चाहिए, छोटी छोटी चीज़ का जिद करना, चॉकलेट का जिद करना, कुछ टॉय का जिद करना, तो ये नॉर्मल जो है वो एक डेवलपमेंट का एक पार्ट होता है, तो उसमें उसको प्रेजेंट रहता है। लेकिन अगर जैसे कि कोई भी जैसे बच्चा बड़ा हो रहा है, अगर ये बहुत ज़्यादा एकदम एक्सेस लेवल पे और वन टू फोर ईयर के बाद में भी जो है वो नहीं जा रहा है, तो ये साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम जो है वो एक अराइज कर सकता है, ठीक। तो इसमें जो है वो क्या देखने के लिए मिलता है टेंट्रम tantrums में, Temper tantrums are a common and normal part of a child development, especially in child age with one to four year. Tantrum, temper tantrums जो होता है ये कॉमन एक बिहेवियरल प्रॉब्लम होती है, ठीक है। बिहेव जो है वो रहता है डेवलपमेंट के साथ में, बिहेव जो है वो बच्चा शो करता है। जब बच्चे का डेवलपमेंट हो रहा होता है, जैसे बच्चा जो है वो वन टू फोर ईयर का है, तो उसमें नॉर्मल Temper tantrums जो है वो देखने के लिए मिलता है। They often occur when our children are unable to express their feelings, needs or frustration in words. ये जो Temper tantrums कब शो करते हैं, जैसे बच्चा है वो अपनी फीलिंग्स को एक्सप्रेस नहीं कर पा रहा, अपनी नीड उसे क्या ज़रूरत है, ठीक है। जैसे समटाइम्स अगर उसने कोई डिमांड भी की तो अगर उसके मम्मा पापा कंप्लीट नहीं कर पा रहे तो वो उसमें जो है वो फ्रस्ट्रेशन शो करता है अपनी नीड के लिए, ठीक है। जब वो वर्ड्स में कोई चीज़ एक्सप्लेन नहीं कर पाता है तो वो चिड़चिड़ाने लगता है। Understanding managing tantrums can help both the child and parent navigate these challenging moment effectively. अगर हम जो है वो जो Temper tantrums बच्चा शो कर रहा है, अगर हम उनको मैनेज कर सकेंगे, ठीक है, तो उनके अकॉर्डिंग जो है वो एक ये चैलेंजिंग मोमेंट पेरेंट्स के लिए उसके रहता है, बच्चे के लिए भी चैलेंजिंग मोमेंट रहता है, तो उसको मैनेज करना इफेक्टिव वे में बहुत बड़ा टास्क जो है वो रहता है उस एज में कि उसके जो है वो ये सारी बिहेव जो है वो शो ना करे, ठीक। तो इसमें को हमें इफेक्टिव वे में management करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो इस कुछ के Temper tantrums के क्या रीजन्स जो है वो देखने के लिए मिल सकते हैं, क्या कॉजेज़ की वजह से बच्चे के अंदर Temper tantrum जो है वो प्रेजेंट रहता है। तो फर्स्ट वन है फ्रस्ट्रेशन। अगर कोई भी बात जो है, अगर वो किसी बात से जो है वो फ्रस्ट्रेटेड हो रहा है, लाइक उसे कोई टास्क को अकॉम्प्लिश करना था, उसकी कुछ नीड थी, उसे टॉय चाहिए था, उसे चॉकलेट चाहिए थी, हमने उसकी नीड जो है वो फुलफिल नहीं की, ठीक, तो उसके अकॉर्डिंग वो फ्रस्ट्रेट होने लगता है। तो अगर हमने उसको जो चीज़ उसे चाहिए, जो चीज़ उसे कंप्लीट करनी है, अगर वो चीज़ कंप्लीट नहीं हुई तो उसको फ्रस्ट्रेशन जो है वो शो करने लगता है, तो फ्रस्ट्रेटेड होकर वो Temper tantrum जो है वो दिखाता है। हंगर और फैटिग, अगर बच्चा जो है वो भूखा फील कर रहा है तो उसको फिजिकल डिस्कम्फर्ट की वजह से जो है वो उसे भूख टॉलरेट नहीं हो रही, तो उसकी वजह से भी जो है वो tantrums जो है वो शो कर सकता है।
Desire for independence, wanting to do things on their own, मतलब वो अपने विश के अकॉर्डिंग जो है वो चीज़ करना चाहता है, वो खेलना चाहता है या फिर वो कुछ और अदर एक्टिविटी जो है वो करना चाहता है, वो अपने अकॉर्डिंग कोई भी विश है उसकी अगर उसको कंप्लीट करना चाहता है, लेकिन हम लोग जैसे पेरेंट्स हैं तो उसकी विश जो है वो कंप्लीट नहीं होने दे रहे हैं, तो उसकी वजह से अगर इंडिपेंडेंस अगर चाह रहा है उस टाइम पे और हम कंप्लीट नहीं कर रहे तो भी वो क्या कर सकता है, tantrums दिखा सकता है। नेक्स्ट वन, सीकिंग अटेंशन। बच्चे क्या होते हैं, अटेंशन सीकिंग होते हैं, ठीक। तो अगर हम उसको जो है वो अटेंशन नहीं दे रहे, वो खेल रहा है, ठीक है, उसको क्या चाहिए होता है कि वो को लोग उससे बात करते रहें, ठीक है। अगर हम उससे जो है वो बात नहीं कर रहे हैं उस टाइम पे, तो वो अटेंशन गेन करने के लिए, सेंटर ऑफ अट्रैक्शन बनने के लिए जो है वो टेंट्रम शो कर सकता है, ठीक है। अपने पेरेंट्स से, अपने केयर गिवर से या फिर जो भी फैमिली मेम्बर्स हैं उससे जो है वो टेंट्रम शो करने लगते हैं, ताकि बच्चे के ऊपर सबका ध्यान जो है वो चला जाए। नेक्स्ट वन है over stimulation, feeling overwhelmed by their environment. वो बहुत ज़्यादा जो है वो स्टिमुलेटेड जो है वो फील करता है, उसको लगता है कि सब उसे बहुत ज़्यादा पैम्परिंग कर रहे हैं, तो उसकी वजह से ओवर स्टिमुलेशन की वजह से जो है वो ये समटाइम्स जो है वो tantrums दिखा सकता है। Next one, communication issue, not having the words to express their needs और फीलिंग। अगर जब उसके पास में वर्ड्स नहीं रहते कि अपनी फीलिंग को, अपनी जो नीड है उसको कैसे बताया जाए, कैसे कहा जाए, तो भी जो है वो tantrums जो है वो शो करता है। जैसे कि उसे भूख लग रही है लेकिन वो एक्सप्रेस नहीं कर पा रहे कि कैसे कहें, तो वो tantrums उस टाइम पे शो कर सकता है। नेक्स्ट वन, हमें इसमें मैनेज कैसे करना है, अगर बच्चा टेंट्रम शो करना है तो हमें उस फेज़ में जो है वो शांत रहना है, स्टे काम, अबाउट शाउटिंग और रिएक्टिंग इमोशनली। हमें क्या है, जैसे बच्चा टेंट्रम शो कर रहा है तो हमें एकदम से चिल्लाना नहीं है, ठीक है। हमें उसमें जो है वो इमोशनल वे में जो है वो रिएक्ट करना है, एकदम काम वे में जो है वो उसको बात समझनी कि वो क्या कहने की कोशिश कर रहा है। Use a calm soothing voice to address the child. हमें काम वे में जो है वो एक सूदिंग वॉइस में उससे पूछना है कि वो क्या चाह रहा है, कि अगर वो tantrums दिखा रहे हैं किसी बात के लिए तो हमें उसे की बात समझने की कोशिश करनी है काम वे में। Acknowledge feeling, say things like I see you are upset because you wanted that toy, ठीक है। हमें जैसे कि उसकी जो फीलिंग वो कहना चाह रहा है, ठीक है, उसको एक्नॉलेज करना है कि हमें उसकी बात जो है वो समझ में आ रही है, ठीक है। ऐसे उसको बोलना है कि जैसे मुझे पता है कि तुम क्या चाह रहे हो, ठीक है, या फिर अपसेट क्यों हो रहे हो, ठीक है, तुम्हें वो टॉय चाहिए, ऐसे करके उससे बोलना है। Validating their emotion helps them feel understood. उसकी जो भी फीलिंग्स है, उसकी जो भी नीड है, हमें उसको वैलिडेट करना है कि हम जो उसकी फीलिंग्स है कि हम उसकी फीलिंग्स को समझ रहे हैं। ऐसा नहीं कि हम उसको इग्नोर करें, उसे डांट दें, उसे शाउट करने लगे, ठीक है। अगर उसके लिए वो चीज़ अच्छी है तो हमें उसकी गुड चीज़ के लिए बताना है, अगर उसके लिए वो चीज़ बैड है तो उसके लिए बताना है कि ये प्रॉब्लम है, इसकी वजह से हम आपको ये चीज़ नहीं दिला पा रहे हैं, ठीक है। हमें उसकी चीज़ें जो है वो एक्नॉलेज करनी, समझ के उसका आंसर करना है। डिस्ट्रैक्ट और डायरेक्ट, अब हमें उसे कुछ जैसे कि अगर हम उसे वो चीज़ उसके लिए बेनिफिशियल नहीं है, अगर हम उसे नहीं दिलाना चाह रहे हैं तो उसको हमें उस चीज़ से डिस्ट्रैक्ट करना, कुछ अल्टरनेटिव एक्टिविटी वगैरह, ठीक है, अल्टरनेटिव एक्टिविटी वगैरह, लाइक उसका ध्यान किसी और चीज़ पे चला जाए, हमें उस चीज़ पे फोकस कराने की कोशिश करनी है।
Next one, set clear limits, be consistent with rules and consequences. हमें क्या रहना है, हम कंसिस्टेंट रहना है, रूल्स रेगुलेशंस जो हैं वो अगर उसके क्या कॉन्सिक्वेंसेस हो सकते हैं, अगर हमने वो चीज़ कर दी जो भी वो जिद कर रहा है तो उसके कॉन्सिक्वेंसेस चीज़ों को देखते हुए हमें थ्रेशोल्ड्स रखने हैं, लिमिट्स रखनी है कि हमें वही चीज़ मान, उसकी माननी है जो चीज़ जो है वो कोऑपरेटिव है या फिर जो चीज़ अंडर the limits जो है वो आती है वही चीज़ माननी है। हमें अननेसेसरी डिमांड्स को उसको पैम्पर करने के लिए कंप्लीट नहीं करना है। For example, I understand you are upset but hitting it is not okay. ठीक है, हमें उसको समझाना है कि आप पता है आप अपसेट है लेकिन आपको मारना पीटना अगर एंगर शो कर रहा है तो ये चीज़ जो है वो गलत आप यहाँ पे शो कर रहे हैं। ठीक, तो उसको अपने अकॉर्डिंग अपने लैंग्वेज को मोल्ड करके उसको समझाना है। Ignore the behaviour if safe to do so. अगर हमें उसका बिहेवियर जो जैसे वो शो कर रहा है उसको समटाइम्स हम इग्नोर भी कर सकते हैं, उसको ज़रूरी नहीं कि एकदम से हम अटेंशन जो है वो दे, उसको बहुत ज़्यादा पैम्पर करने लगे। Sometimes tantrums are about seeking attention, not engaging can de-escalate the situation. अगर देखो कुछ टाइम के लिए ऐसे बच्चे जो है वो टेंट्रम्स जानबूझ के दिखाते हैं कि हाँ उनको जो है वो अटेंशन मिल सके, तो हर टाइम उनके ऊपर ध्यान देना भी सही नहीं है। ठीक है, तो अगर हम उनको जो है वो थोड़ा सा इग्नोर करेंगे लेकिन बस उसमें रखेंगे कि हाँ हम इग्नोर कर रहे हैं, लेकिन ऐसा नहीं कि हम अपने उनको अपनी नज़र से दूर कर रहे हैं, बस उस चीज़ को जो है वो इग्नोर कर देंगे और थोड़ी देर बाद वो सिचुएशन है नॉर्मल जो है वो हो जाएगी। नेक्स्ट वन है offer choices. Allowing the child to make simple decision can reduce frustration. हमें बच्चे को अलाउ करना है कि वो सिंपल डिसीजन या फिर कुछ ऐसे डिसीजन मेकिंग हम उस टाइम पे कर सकते हैं कि उस टाइम पे उनका फ्रस्ट्रेशन जो है वो कम हो सके। अगर ये चीज़ जो है वो जस्टिफाइड है तो हम वो चीज़ उनको जो है वो अगर जिस चीज़ की वो जिद कर रहे हैं लाइक भूख लगी है या फिर कुछ लगा है, ठीक है, तो उसको जो है वो हम उस टाइम पर उनको ऑफर कर सकते हैं। For example, do you want the blue cup और the red cup. ठीक है, जैसे कि हम उनको अगर वो चीज़ को ये जिद कर रहे हैं, कोई टॉय की जिद कर रहे हैं, अगर वो जस्टिफाइड है तो हम उनको दिला सकते हैं। हम उनको वो चीज़ ऑफर करेंगे कि आप ये वाला कप चाहते हैं या ये वाला कप चाहते हैं। फॉर एग्जांपल वो कप की जिद कर रहे हैं तो हम उनको ऑफर कर सकते हैं कि आप कौन सी वाली चीज़ चाहते हैं, आपको ये वाला लेना है या फिर ये वाला लेना है। Stay consistent, follow through with your approach every time to establish boundary. हमें जो भी चीज़ करनी है वो चीज़ हमें जो भी थ्रेशोल्ड्स हमने सेट किए हैं, जो लिमिटेशंस हैं बच्चे की, उसको जो है वो चीज़ करके वही बाउंड्रीज जो है वो सेट करके उनके लिए जो है वो चीज़ करनी है। ऐसा नहीं कि हम बाउंड्री उनके लिए क्रॉस करें या कोई लिमिट्स जो है वो क्रॉस कर रहे हैं उनकी बात को मानने के लिए। After the tantrums, offer comfort and discuss the incident calmly. जब वो टेंट्रम्स उनका जो है वो ख़त्म हो जाए, जैसे उन्होंने फालतू का जो है वो गुस्सा कर रहा था बच्चा, एग्रेसिवनेस दिखा रहा है, तो जब ये बच्चा काम हो जाता है तब उनको जो है वो समझाना, उनको कंफर्ट प्रोवाइड करना और उनसे वो इंसिडेंट जब वो जिद कर रहा था तो उससे वो कामली डिस्कस करना। जैसे कि समटाइम्स बच्चे जैसे कि शॉपिंग मॉल वगैरह गए तो वहाँ पे बहुत ज़्यादा चीज़ों को लेके जो है वो जिद करने लग जाते हैं, लेकिन उस टाइम नहीं सुनते। जब हम घर आते हैं तो उनसे जब वो कामली बिहेव कर रहे होते हैं तब हम उनको समझा सकते हैं कि ऐसा बस सब मतलब ओपन प्लेसेस पे नहीं करना है, अगर आपको कुछ चाहिए तो आप शांति से जो है वो बता सकते हैं। तो that help the child level their emotion and brainstorm solution for the future. ये जो है वो बच्चे के लिए जो इमोशनल उनका जो है वो कंट्रोल कराएंगे और फ्यूचर में उन्हें क्या चीज़ें सही है, ठीक है, शायद उनको वही चीज़ ध्यान रहे, ठीक, तो नेक्स्ट टाइम वो इस चीज़ के लिए जो है वो चीज़ों को लेकर जिद ना करे और हमें उस बात का जो है वो सोल्यूशन जो है वो बेस्ट वे में मिल सके।